नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study For UPSC PCS में स्वागत है। आज तारीख है 14 दिसंबर 2023 ईस्वी और आज का न्यूज़पेपर आर्टिकल discussion का वीडियो होगा ये। काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं तो धीरे धीरे कवर करते चलेंगे। आवाज़ थोड़ी सी आपको घरघराहट दिख सकती है क्योंकि हद से ज़्यादा सर्दी जुकाम हो रखा है, इसलिए आ, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि धीरे धीरे पूरा पढ़ा दूँ और अंत तक देखिएगा वीडियो को, क्योंकि कई सारे ऐसे टॉपिक होते हैं ना जहाँ से पीटी में पूछे जाते हैं, वो मैं कई बार अंत में बता देता हूँ। और बिहार स्पेशल का भी दो न्यूज़ आज मैंने रखा हुआ है आपके लिए, तो दो न्यूज़ बिहार स्पेशल का वो भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि मुख्यमंत्री संबंधित है, तो वहाँ से आपके सवाल पूछे जा सकते हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। हेडलाइन क्या है आज का, एक तो है कॉप अट्ठाईस call for transition away from fossil fuels, एक तो ये है, और दूसरा आपको पता ही होगा कि कल संसद भवन में दो युवक घुस आए थे और उनके हाथ में एक स्मोक निकालने वाला एक था। सोचिए कि अगर ये स्मोक की जगह जहरीला धुआं होता तो। संसद का जो डिज़ाइन है नए वाले संसद का, उस पर भी सवाल उठाया जा रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें दर्शक दीर्घा जो है ना वो बहुत ही नीचे है, मात्र साढ़े छः फीट या छः फीट से कम हाइट पर है दर्शक दीर्घा। वहाँ से कूदना आसान था संसद भवन के अंदर में, लेकिन पुराना जो संसद भवन था उस पर अच्छा खासा हाइट दिया हुआ था दर्शक दीर्घा का, जिसके कारण वहाँ से कूदना आसान नहीं था। तो ये लोग पास लेकर गए थे अंदर और इनके जूतों से इन्होंने क्या निकाला, तो यही स्मोक निकालने वाला एक पदार्थ निकाला और उसके बाद उसको जला रहे थे वहाँ पर। तो मैं क्या कह रहा हूँ आपको, ये ये जो स्मोक है ये जूतों से निकाला उन्होंने, यानी कि संसद भवन प्रवेश करते समय भी उनकी सिक्योरिटी सही से चेक नहीं किया गया उनको, जिसके कारण ये लेकर ये प्रवेश कर गए आसानी से। तो संसद भवन की सुरक्षा को लेकर सवाल उठ रहे हैं। इस पर जब आर्टिकल वगैरह डिटेल में आ जाएंगे, क्योंकि देखिए इससे पहले कब अटैक हुआ था, तो 2001 में अटैक हुआ था संसद भवन पर, आतंकवादी हमला। ये आतंकवादी हमला तो नहीं था, ये युवक विरोध करने के लिए घुस गए थे वहाँ पर और विरोध ही कर रहे थे, बेरोजगारी के खिलाफ, तानाशाही के खिलाफ, इन सब चीज़ों को लेकर विरोध कर रहे थे। लेकिन मेरे हिसाब से विरोध करने का ये तरीका कतई सही नहीं है। आप बाहर कर सकते थे, बाहर ही करना चाहिए था आपको, इस तरह से अंदर घुसकर कियोस्क नहीं बनाना चाहिए था, देश का नौटंकी नहीं बनाना चाहिए था, सीधी सी बात है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। कॉप अट्ठाईस, देखिए कॉप खत्म हो चुका है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। अब इसको लेकर क्या हो रहा है ना कि आर्टिकल आ गया है डिटेल में। अब इसको आज हम लोग कंक्लूड कर लेंगे सारा कुछ कि कॉप अट्ठाईस में क्या क्या हुआ है, उसी पर आज अपना आर्टिकल होगा, क्योंकि यहाँ से सवाल पूछे जाने की संभावना ज़्यादा होगा, तो इसलिए मैं आपको इसको डिटेल में आज सब कुछ करवा दूंगा। कॉप अट्ठाईस आज आपका टॉपिक समाप्त हो जाएगा। इसके बाद हम लोग कॉप अट्ठाईस में कभी कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ आएगा तभी उसको कवर करेंगे, नहीं तो हम लोग कवर नहीं करेंगे उसको। ओके, चलिए देखते हैं कॉप अट्ठाईस में क्या सब हुआ है। और अगर इस न्यूज़ को देखेंगे आप लोग ध्यान से तो 2050 तक इन्होंने क्या बोला है, क्रिएटिंग टू पार्ट, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है creating a path to net zero green house gas emission by 2050।
2050 तक नेट जीरो, नेट जीरो शब्द को जरा ध्यान से सुनिएगा। Net zero green house gas emission. तो ग्रीन हाउस गैस में कौन कौन से गैस शामिल होते हैं ये आपको बता चुका हूँ मैं बहुत बार, आपको पता भी होना चाहिए, अगर पता है तो कमेंट करके मुझे बताइएगा। नेट जीरो एमिशन को हमें 2050 तक क्या करना है, 2050 तक हमें कम करना है। नेट जीरो एमिशन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये नहीं होता है कि ग्रीन हाउस गैस का एमिशन नहीं होगा, ये समझिएगा ज़रा, बल्कि इसका मतलब होता है कि ग्रीन हाउस गैस का जो आपने उत्सर्जन किया है, जो ग्रीन हाउस गैस का आपने उत्सर्जन किया है, उतना ग्रीन हाउस गैस का आप क्या करेंगे, निस्तारण भी करेंगे, उसको प्रकृति से हटाएंगे भी उतने सारे ग्रीन हाउस गैसेस को। तो यानी कि टोटल चेन जो होगा उसमें क्या होगा, जीरो रिजल्टेंट आ जाएगा, उसमें से बाहर जीरो आएगा। जितना हमने इमिट किया उतना हमने सोख भी लिया, उतना हमने हटा भी दिया। तो इससे ये होगा कि इमिशन तो बंद नहीं होगा, लेकिन नेट जीरो जो है वो हो जाएगा जीरो। आपका नेट इमिशन क्या हो जाएगा, जीरो। जितना निकला और जितना निस्तारित किया गया उन दोनों को मिला देने पर आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो नेट जीरो कब तक प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया, तो 2050 तक का रखा गया है। पहला पीटी का सवाल आपका यही हो गया। एक छोटा सा लक्ष्य और रखा गया इसमें, क्या रखा गया है कि 2019 का जितना स्तर था उसका 43% हमें कब तक कम कर देना है, तो 2030 तक हमें उसका, 2019 में अगर 100 था तो उसका 43% हमें 2030 तक कम कर देना है। और 2019 का 60% तक हमें कब कम कर देना है, तो ये 2035 तक हमें कम कर देना है। देखिए ये सब लक्ष्य रखा गया है, क्यों? क्योंकि 1.5 डिग्री सेल्सियस जो है वो इस सेंचुरी के अंत तक हमें पृथ्वी का टेम्परेचर बनाकर रखना है। अगर इसको पृथ्वी का टेम्परेचर क्रॉस कर जाती है, जो कि कर ही जाएगी, मुझे पता है करेगी ही करेगी, कोई उसको रोक नहीं सकता, तो क्या होगा, पृथ्वी पर जितने बर्फ़ आपको दिखते हैं बड़े बड़े उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव पर, वो सारे पिघल जाएंगे, समुद्र का जलस्तर बढ़ जाएगा और बहुत बड़े स्तर पर आपको त्रासदी दिखेगी। साथ ही साथ हिमालय, जिसको क्या कहा जाता है, हिमालय रीजन को तीसरे ध्रुव की संज्ञा दी जाती है, क्योंकि इतने सारे बर्फ़ के चट्टान हैं यहाँ पर, बड़े बड़े ग्लेशियर हैं। इसके कारण से क्या होगा, हिमालयी नदियाँ जो हैं, पहले तो उसमें खूब सारे पानी आपको दिखेगा, खूब बाढ़ की स्थिति बनेगी, उसके बाद चिरकाल के लिए, बहुत ही अनंत काल के लिए सूखे की संभावना बनेगी इन नदियों में। हिमालयी नदियाँ यानी कि उत्तर प्रदेश और बिहार की नदियाँ। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं हम लोग, आ, देखते हैं आर्टिकल क्या आया हुआ इस पर। देखिए चर्चा में तो क्यों है पता ही आपको, कॉप अट्ठाईस का आयोजन कहाँ पर किया गया है, दुबई यूएई में किया गया है। कॉप अट्ठाईस की मुख्य विशेषताएं क्या है, पहला है loss and damage fund. COP अट्ठाईस के सदस्य देश जलवायु परिवर्तन के प्रभाव का सामना कर रहे देशों को प्रतिपूर्ति प्रदान करने के उद्देश्य से लॉस एंड डैमेज फंड को संचालित करने के लिए एक समझौते पर पहुंचे हैं। जो देश जलवायु परिवर्तन का सामना कर रहे हैं उन देशों को हम लॉस एंड डैमेज फंड के तहत एक संचालित करने के लिए समझौता हमने कर लिया है कि हम इन देशों की मदद करेंगे। U N F triple C तथा पेरिस समझौते के अनुरूप।
ये एक संगठन है जिसकी स्थापना 1992 में पृथ्वी सम्मेलन में की गई थी। विश्व बैंक चार वर्षों के लिए फंड निधि का अंतरिम मेजबान होगा। ये जो फंड का होगा इसको देखेगा कौन? सीधी सी बात, देखेगा कौन? तो वो विश्व बैंक देखेगा। सभी विकासशील देश आवेदन करने के पात्र हैं। आप लोग जो भी विकासशील देश हैं, डेवलपिंग नेशन है, आप लोग तो नहीं, जो भी डेवलपिंग नेशन जैसे भारत है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, भूटान है, ये सभी देश क्या कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं कि हाँ भाई, जैसे स्कॉलरशिप के लिए करते हैं ना कि हाँ हमें स्कॉलरशिप दे दो, उसी प्रकार से लॉस एंड डैमेज फंड में कि हम जलवायु परिवर्तन से क्या हो रहा है, प्रताड़ित हो रहे हैं, हमें जरा सा इसमें से फंडिंग दे दो। तथा प्रत्येक देश को स्वेच्छा से योगदान देने के लिए आमंत्रित किया जाता है। अल्प विकसित देश या लघु द्वीपीय विकासशील देशों के लिए फंड का एक विशिष्ट प्रतिशत निर्धारित किया गया है। द्वीपीय विकास देश, द्वीपों देशों का मैंने आपको बताया था एक दिन कि क्लाइमेट रूप से वल्नरेबल जो कंट्रीज हैं उनका एक अलग ग्रुप है। मैंने बताया था ना आपको, जिसे मालदीव था, बांग्लादेश था, जिसका क्या था कि भाई अगर जलस्तर बढ़ेगा तो सबसे पहले यही डूबेंगे, क्योंकि ये नीचे हैं, थोड़ा सा इनका भूभाग जो है वो नीचे है, समुद्र से ज़्यादा ऊंचा नहीं है, जिसमें इंडोनेशिया वगैरह भी शामिल था। तो मैंने आपको क्या बताया था कि क्लाइमेट रूप से सबसे ज़्यादा वल्नरेबल ये देश हैं, तो उनके लिए अलग से गुल्लक रखा गया है, उनको अलग से पैसा दिया जाएगा, ठीक ना। ग्लोबल स्टॉक टेक ड्राफ्ट, अब ये क्या, ग्लोबल स्टॉक टेक वर्ष 2015 में संपन्न पेरिस समझौते के तहत स्थापित एक अवधि आवधिक समीक्षा तंत्र है। समीक्षा तंत्र का मतलब ये रिव्यू करता है, ओके। जीएसटी यानी कि ग्लोबल स्टॉक टेक के चौथे मसौदे का अनावरण कॉप 28 में किया गया है। कॉप 28 में क्या क्या किया गया वो सारे मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें से कुछ पॉइंट्स को भी अगर आप ध्यान में रखेंगे तो आप आंसर राइटिंग वहाँ पर कर पाएंगे, ओके। मसौदे में वैश्विक तापमान वृद्धि को 1.5 डिग्री सेल्सियस के दायरे में रखने के लिए आठ कदम प्रस्तावित हैं। जब भी कॉप से संबंधित कुछ भी पूछा जाए तो ये आपको हर जगह चिप, चिपका देना है। क्या 1.5 डिग्री बढ़ने से रोकना है। वो याद है वो कहानी कि शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, फंसना मत, वो वाला, तो वही रटते रहना है बस, बाकी करना कुछ है नहीं। 1.5 डिग्री सेल्सियस तक मैं पृथ्वी को गर्म होने से रोकना है, 1.5 डिग्री तक रोकना है, 1.5, बस दिन रात यही बोलना है कॉप में बैठकर। समझ रहे हैं ना मेरी बातों को? तो क्या इसका एक ही लक्ष्य है हमारा, है ना, क्या लक्ष्य है वो? 1.5 डिग्री सेल्सियस तक पृथ्वी के तापमान को बनाकर रखना है। विश्व स्तर पर नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को तीन गुना करना है। वर्ष 2030 तक ऊर्जा दक्षता सुधार के वैश्विक औसत वार्षिक दर को दोगुना करना है, ठीक है। अगला क्या है? अगला पॉइंट है आपका कि सीसीयूएस तकनीक रहित कोयला विद्युत संयंत्रों को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करना, नवीन व निर्बाध कोयला विद्युत उत्पादन की अनुमति पर सीमाएं निर्धारित करना, ये सब भी इसमें लक्ष्य रखा गया कि भाई कोयला से जो हम विद्युत बनाते हैं उसको क्या करना है, चरणबद्ध तरीके से समाप्त करना। लेकिन भारत और चीन, इन दोनों की इकॉनमी का जान है कोयला। चीन ने तो बहुत सारे नवीकरणीय स्रोत भी अपनाए हैं, भारत ने भी अपनाए हैं, लेकिन फिर भी हमारी इकॉनमी का सिक्सटी परसेंट ज़्यादा जो एनर्जी है वो कहाँ से आता है, तो कोयला से उत्पादित बिजली से ही आता है, है ना।
तो इसलिए भारत ने इस चीज़ को लेकर नहीं अभी बोला है कि हाँ हम करेंगे, ये भी ध्यान में रखिएगा। और देखिए सबसे बड़ा क्या है डायलेमा, तो यूएई में आयोजित हो रहा था ये। यूएई तेल का निर्यातक है, पेट्रोलियम गैसों का, और वो क्या ज्ञान दे रहा था वहाँ पर कॉप में क्या बोला जा रहा है कि हम क्या करेंगे, हम तेल को, कोयला को धीरे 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 ख़त्म कर देंगे, ठीक है। शुद्ध शून्य उत्सर्जन ऊर्जा प्रणालियों को प्राप्त करने तथा सदी के मध्य से पहले अथवा उसके आसपास तक कम और शून्य कार्बन ईंधन को उपयोग करने का विश्वव्यापी प्रयासों को आगे बढ़ाना। देखिए मैं आपको कटाक्ष के लिए भले ही वो यूएई और इन सब चीज़ों का नाम ले लेता हूँ, लेकिन देखिए हमें अगर वाकई वाकई पृथ्वी को बचाना है तो हमें कुछ प्रयासों को करना ही पड़ेगा, जिसमें से पहला है क्या कि फॉसिल फ्यूल जो होते हैं, चाहे वो कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, इन पर से अपनी निर्भरता को समाप्त करना ही पड़ेगा। अगर यूएई के देश में, यूएई में बैठकर ये बातें हो रही हैं तो आपको ये भी सोचना पड़ेगा कि जो यूएई है वो अपने लिए कुछ अलग रास्ता तो ज़रूर देख लिया होगा, तभी उसने इन चीज़ों की बात की होगी, है ना। ऊर्जा प्रणालियों में सीसीयूएस तकनीक रहित जीवाश्म ईंधन के प्रतिस्थापन की दिशा में प्रयासों को बढ़ाने के लिए शून्य एवं कम उत्सर्जन प्रौद्योगिकी में तेजी लाना, जिसमें अन्य मुद्दों के साथ साथ नवीकरणीय ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा, कमी व निष्कासन प्रौद्योगिकियां शामिल है। कि हम क्या करेंगे, फॉसिल फ्यूल्स की जगह, जीवाश्म ईंधन की जगह पर हम नवीकरणीय ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा, या फिर अगर एमिशन हो भी रहा है तो उनको कम कैसे किया जाए, इन टेक्नोलॉजी को शेयर करेंगे। ओके, जिनमें कार्बन कैप्चर, कार्बन कैप्चर एक विधि होता है कार्बन को कम करने का, उपयोग व भंडारण एवं कम कार्बन हाइड्रोजन उत्पादन शामिल है। इन सब चीज़ों के द्वारा हम क्या कर सकते हैं कि फॉसिल फ्यूल पर अपनी निर्भरता को कम भी कर सकते हैं, और अगर उस पर निर्भरता है हमारी तो उसके जो इमिशन हो रहे हैं उस इमिशन को हम थोड़ा सा स्वच्छ ज़रूर बना सकते हैं कार्बन कैप्चर विधि के द्वारा, पेड़ लगाने के द्वारा, ग्रीन हाउस गैसों को समाप्त करने के द्वारा, इन सब विधियों के द्वारा। विज्ञान को ध्यान में रखते हुए 2050 तक उससे पूर्व अथवा उसके आसपास शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्राप्त करने के लिए जीवाश्म ईंधन की खपत व उत्पादन दोनों को उचित, व्यवस्थित व न्यायसंगत तरीके से कम करना है हमें। 2050 वाला एक याद रखेंगे आप लोग कि 2050 से पहले हमें नेट जीरो एमिशन प्राप्त करना है ग्रीन हाउस गैसेज का। कॉप 28 में ये फैसला लिया गया है। 2019 के स्तर के 43% तो हमें कब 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 तक कम कर देना है, तो 2030 तक। 2024 में हम लोग जाने वाले हैं कुछ दिनों बाद, बस कुछ ही दिन का एग्जाम है, कुछ ही दिन का बस तारीख बचा हुआ है। उसके बाद से क्या हो जाएगा, 2024 में हम लोग चले जाएंगे, यानी कि अगले छः सालों हमें खूब मेहनत करना पड़ेगा, है ना, हमें यानी कि पूरी दुनिया को। वर्ष 2030 तक वैश्विक स्तर पर विशेष रूप से मीथेन उत्सर्जन को कम करना है। अब मीथेन आपको पता है कि ग्रीन हाउस गैसों में सबसे बड़ा सोर्स के तौर पर काम करता है, लेकिन मीथेन का उत्सर्जन जो होता है केवल मानवीय क्रियाकलाप से नहीं होता है। मुख्य रूप से इसका उत्सर्जन कहाँ कहाँ से होता है, तो खेतों से भी होता है। एग्रीकल्चर और पशुपालन जो है ये भी मीथेन में उत्सर्जन बीस परसेंट से ज़्यादा का योगदान देता है।
तो नेचुरल चीज़ों को कैसे कम करेंगे आप? तो हमने इसके लिए उपाय निकाला कि गाय को एक विशेष प्रकार की हम लोग क्या खिलाएंगे, तो घास खिलाएंगे। उस घास का नाम आप मुझे बताएंगे, नहीं तो मैं अगले वीडियो में बता दूंगा, मैंने पढ़ाया हुआ है इसलिए पूछ रहा हूँ मैं। एक विशेष प्रकार का चारा देंगे गाय को, उससे क्या होगा, गाय के जो गोबर होते हैं या मुख होता है या किसी भी मवेशी, उससे जो मीथेन का उत्सर्जन होता है वो कम हो जाएगा। यानी कि पशुपालन से मीथेन उत्सर्जन को हम समाप्त कर देंगे, लेकिन कृषि से मीथेन उत्सर्जन को समाप्त करना इतना आसान नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उसमें तो पानी डलेगा ही और कार्बन तो है ही धान में, धान धान का जो पेड़ होता है, कोई भी ग्रीन चीज़ है उसमें तो कार्बन है ही, और आपने हाइड्रोजन दे ही दिया उसको, अब वहाँ पर मीथेन का निर्माण आसानी से हो जाएगा। हाइड्रोकार्बन होता है, सबसे सिंपल प्रोसेस होता है मीथेन का निर्माण, इसलिए उसका क्या होगा, उत्सर्जन तो होगा ही। तो कृषि से कम करना इतना आसान नहीं होगा, पशुपालन से हम लोग कम ज़रूर कर लेंगे मीथेन उत्सर्जन को, और मानवीय क्रियाकलाप से जो मीथेन का उत्सर्जन होता है उसको भी हम लोग कम कर लेंगे। बुनियादी ढांचे के विकास, शून्य तथा कम उत्सर्जन वाले वाहनों को तेज़ी से अपनाने के कई उपायों के माध्यम से सड़क परिवहन से उत्सर्जन कटौती में तेज़ी लाना। जो सड़क परिवहन से आ, क्या होता है तो मीथेन का उत्सर्जन या कार्बन का उत्सर्जन होता है, उसको तो हम लोग ज़रूर कम कर सकते हैं। किस तरह से, तो रिन्यूएबल एनर्जी के स्रोत के द्वारा, या फिर ग्रीन हाइड्रोजन को बढ़ावा देकर, या इलेक्ट्रिक गाड़ियों को बढ़ावा देकर, है ना। अगला क्या है कि अप्रभावी जीवाश्म ईंधन सब्सिडी को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करना। सब्सिडी को समाप्त करना, अप्रभावी जीवाश्म ईंधन पर जो सब्सिडी दिया जाता है पूरी दुनिया में, उसको हम लोग ख़त्म करेंगे, जिससे क्या होगा, फॉसिल फ्यूल्स आपके महंगे होंगे, पेट्रोल, डीजल, कोयला, ये सब आने वाले समय महंगे होंगे। क्यों? क्योंकि इस पर सरकारें जो है ना पूरे दुनिया भर की, वो चरणबद्ध तरीके से क्या करेगी, इन पर से सब्सिडी को कम करेगी। अब सब्सिडी कम करने से क्या होगा, महंगा होगा। तो लोग किस तरफ से शिफ्ट होंगे, तो लोग किस तरफ शिफ्ट होंगे, तो बिना फॉसिल फ्यूल की तरफ में शिफ्ट होने शुरू हो जाएंगे। सबसे आसान होता है किसी चीज़ को महंगा कर दो तो लोग उसका उपयोग करना छोड़ देते हैं। ओके, जो फिजूल खर्ची को बढ़ावा देता है, ऊर्जा निर्धनता और सिर्फ बदलावों को संबोधित नहीं करता है। विकासशील व गरीब देश कॉप अट्ठाईस में ग्लोबल स्टॉक टेक के नवीनतम मसौदे पर असंतोष व्यक्त कर रहे हैं और महत्वपूर्ण बदलावों की मांग कर रहे हैं। विकासशील और गरीब देश मांग कर रहे हैं। देखिए ये जो टॉपिक होते हैं ना कॉप वगैरह, ये बहुत ही बोरिंग टॉपिक होता है, तो मैं इसलिए पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि क्यों ना इसको इंटरेस्टिंग बनाया जाए थोड़ा सा आपके लिए, नहीं तो बोर हो जाएंगे। इसमें इतने टर्मिनोलॉजी आते हैं जिनको पढ़ कर आप बोर हो जाएंगे, है ना। मसौदे में जीवाश्म ईंधन को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करने का उल्लेख नहीं है, लेकिन इसमें कोयले के उपयोग पर कड़ी आपत्ति शामिल है। जीवाश्म ईंधन में इन्होंने पेट्रोलियम और इन सब चीज़ों के लिए तो अभी बात नहीं की है, लेकिन कोयलों को लेकर इन्होंने बहुत ही कड़ी आपत्ति दर्ज की है। भाई कोयला ही केवल दोषी है क्या? सभी दोषी हैं यहाँ पर, है ना। यह भारत और चीन जैसे अत्यधिक कोयले पर निर्भर रहने वाले देशों के लिए समस्याग्रस्त है। इसीलिए भारत और चीन दुनिया में कहीं कहीं पर एक होते हैं, और रेयर कंडीशन है जहाँ पर भारत और चीन एक साथ बोला कि हम इसको मंजूर नहीं करेंगे, हमारे साथ अन्याय हो रहा है, है ना।
भारत ने कोयले के उपयोग के संदर्भ में रैपिड शब्द का इस्तेमाल करने पर कड़ा विरोध जताया है कि आपके यहाँ पर तेल उत्सर्जन होता है, आप तेल को लेकर तो रैपिड शब्द का उपयोग नहीं कर रहे हो कि हम रैपिड तरीके से तेल के उपयोग को ख़त्म कर देंगे, लेकिन कोयला का उपयोग जिसके भारत और चीन जो जैसे विकासशील देश जो हैं, जहाँ पर हमें फ़ायदा लेना हो तो वहाँ पर हम बोलते हैं विकासशील देश हैं, ठीक है। तो विकासशील देश जो है वो कोयले का उपयोग कर रहे हैं तो आप उस पर आपत्ति जता रहे हो, रैपिड शब्द का उपयोग करो कि तुरंत इसको ख़त्म करना चाहिए, है ना। यह ग्लासगो कॉप 26 में हुई वार्ता के विपरीत है, जहां भारत और चीन ने कोयला चरण समाप्ति शब्द को चरणबद्ध तरीके से, एक चरणबद्ध तरीके से समाप्त करने की बात कहां पर की गई थी कि हम धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप इसको समाप्त करेंगे। ग्लासगो कॉप 26 लंदन, है ना, आ, ब्रिटेन में ग्लासगो में हुआ था। उसके बाद से लेकिन यहाँ पर शब्द क्या किया गया, रैपिड। इस छोटे छोटे अंतर को ध्यान में रखेंगे ना तो पता है क्या होगा, आप एग्जाम में जब इस इन चीज़ों को लिखेंगे इतनी बारीकी से तो आपको पता चलेगा कि हाँ भाई आ, कितना अच्छा आंसर लिखा गया है इस बच्चे के द्वारा। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ओके। भारत जो अपनी 70% बिजली, अब देखिए भारत क्यों वो आपत्ति जता रहा है, चीन क्यों आपत्ति जता रहा है। 70% बिजली उत्पादन के लिए कोयले पर निर्भर है, का लक्ष्य कोयला आधारित बिजली उत्पादन क्षमता में 17 गीगावाट जोड़ने का है। भारत का तर्क है कि उसे अपनी विकास संबंधी जरूरतों को पूरा करने के लिए कोयले का उपयोग जारी रखने की जरूरत है और राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान का पालन करने के महत्व पर जोर देता है। भारत ने बोला कि हमारी आबादी 140 करोड़, आपकी जितनी आबादी उतने तो हमारे यहाँ बीएसएससी में फॉर्म भर दिया लोगों ने, तो इसलिए हम डायरेक्ट कोयले को समाप्त नहीं कर सकते हैं, हमें थोड़ा सा समय चाहिए, हमारी बहुत बड़ी आबादी, हमें उसको बिजली देना होता है, हमें उनके संसाधनों की पूर्ति करना होता है। आपकी आबादी तो कम है और आप डेवलप भी हो गए, आपके पास संसाधन भी ज़्यादा है, तो इसलिए आप बोलो रैपिड तरीके से समाप्त करो, लेकिन हम रैपिड तरीके से समाप्त नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारी आबादी बहुत बड़ी है, है ना। भारत का तर्क है कि उसे अपनी विकास संबंधी जरूरतों को पूरा करने के लिए अभी क्या चाहिए, तो हमें चाहिए ये सब चीज़ें। विकासशील देश अमीर देशों से नकारात्मक कार्बन उत्सर्जन हासिल करने का आह्वान करते हैं, न कि 2050 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन हासिल करने का। विकासशील देश अमीर देशों को क्या बोलते हैं, देखो आपके यहाँ आबादी कम है, अभी मैंने बीएसएससी वाला उदाहरण दिया ना कि आपके यहाँ जितनी आबादी है उतने तो अपने यहाँ बीएसएससी और यूपीआरओ में फॉर्म भर दिया लोगों ने। तो आपको शून्य उत्सर्जन नहीं करना है, आपको जीरो उत्सर्जन नहीं करना, बल्कि आपको निगेटिव उत्सर्जन करना है। मतलब जितना आप उत्सर्जन कर रहे हो उससे ज़्यादा आपको हटाना पड़ेगा, नकारात्मक होना चाहिए आपके यहाँ कार्बन एमिशन। अगर हम विकासशील देश जीरो पर पहुँच रहे हैं तो आप विकसित हो, आप एक कदम तो आगे बढ़ो, आप नकारात्मक प्रदूषण करो, नकारात्मक कार्बन एमिशन होना चाहिए आपके यहाँ। तो आप ज़्यादा क्यों, आप जीरो पर क्यों रहोगे? जीरो पर तो हम पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं, आप थोड़ा सा एक स्टेप आगे बढ़ो, आप क्या करो तो निगेटिव तक पहुँचो, है ना।
क्या है कि वे जलवायु परिवर्तन निपटने में समान लेकिन विभेदित, समान इक्वल लेकिन थोड़ा सा उसमें क्या करना, विभेदित। जैसे आरक्षण की पद्धति है ना कि देश में समानता है लेकिन तर्कपूर्वक विभेद करने की भी अनुमति दी गई है कि जो कमज़ोर है उसके जैसा वैसा व्यवहार करना, जो थोड़ा सा सही है उसके लिए अलग व्यवहार करना। तो ये कम समान लेकिन विभेदित जिम्मेदारी और संबंधित क्षमताओं के सिद्धांत पर भी बल देता है कि समान रूप से तो होना ही चाहिए लेकिन थोड़ा सा विभेद भी होना चाहिए। हम डेवलपिंग हैं, आप डेवलप्ड हैं, तो हम भी जीरो पर पहुंच रहे हैं, आप भी जीरो पर पहुंच रहे हो, तो यानी कि आपको तो कुछ करना ही नहीं पड़ रहा है, केवल हमें ही करना पड़ रहा है। आपके पास तकनीक है, पैसा है, संसाधन है, सब कुछ है, है ना। विकासशील देशों का तर्क है कि अमीर देश जिन्होंने वैश्विक कार्बन बजट का 80 परसेंट ज़्यादा उपभोग किया, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि दुनिया भर में कार्बन को आपने प्रोड्यूस किया, जब आप डेवलप हो रहे थे तब जाके आपने पूरी दुनिया के वातावरण को प्रदूषित करके रख दिया, 80 परसेंट ज़्यादा आपका योगदान है और आज आप हमें बोल रहे हो कि शून्य उत्सर्जन करो, इसका जवाब आपको देना पड़ेगा। उन्हें विकासशील देशों को भविष्य के उत्सर्जन उनका उचित हिस्सा प्रदान करना चाहिए और अपना उत्सर्जन करके कम करके हमें उतना उत्सर्जित करने की अनुमति देना चाहिए कि भाई हम निगेटिव में कर रहे हैं तो आप अगर शून्य तक भी ले आएंगे तो क्या होगा, बैलेंस बना हुआ रहेगा, है ना। वैश्विक नवीकरणीय ऊर्जा दक्षता प्रतिज्ञा, अब आप इसी से समझ सकते हैं कि उन्होंने शून्य उत्सर्जन की बात की, इधर डेवलप्ड कंट्री है, इधर डेवलपिंग कंट्री है, किसको ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, डेवलपिंग को ना। यानी कि ये जो कॉप वगैरह होते हैं कितना ज़्यादा दिखावटी पने होता है। डेवलप्ड नेशन भी शून्य पर ही पहुंचने की कोशिश करेंगे और डेवलपिंग भी शून्य पर ही। आप यहाँ पर भेदभाव नहीं कर रहे हो। एक देश जिसके पास 140 करोड़ आबादी है और एक देश जिसके पास कुछ लाख में या कुछ करोड़ में आबादी है, वो दोनों एक ही तरीके के काम करेंगे, ये कैसा संभव होगा? दोनों की ज़रूरतें तो अलग अलग होंगी ना। अगला क्या है, प्रतिज्ञा में कहा गया है कि हस्ताक्षरकर्ता 2030 तक दुनिया को स्थापित नवीकरणीय ऊर्जा उत्पादन क्षमता को कम से कम 11,000 गीगावाट तक तीन गुना करने और 2030 तक हर साल ऊर्जा दक्षता सुधार के वैश्विक औसत वार्षिक दर को दो परसेंट से दोगुना करके चार परसेंट, इतना नहीं समझना, सीधा सीधा बात है, नवीकरणीय ऊर्जा उत्पादन को हमें बढ़ाना है, बात खत्म। ठीक है, कुछ आंकड़े दिए हुए उसको पढ़ लीजिएगा शांति से, है ना। कॉप अट्ठाईस के लिए वैश्विक शीतलन प्रतिज्ञा, प्रतिज्ञा अब लिया गया, प्रतिज्ञा पर प्रतिज्ञा हो रहा है, लेकिन प्रतिज्ञा में खोट है वो भी दिखा दिया मैंने आपको कि इसमें छियासठ राष्ट्रीय सरकारी हस्ताक्षरकर्ता शामिल हैं जो 2050 तक 2022 के स्तर के सापेक्ष वैश्विक स्तर पर सभी क्षेत्रों में शीतलन संबंधी उत्सर्जन को कम से कम अड़सठ परसेंट कम करने के लिए मिलकर काम करने के लिए प्रतिबद्ध हैं कि हम क्या करेंगे, जो शीतलन संबंधी उत्सर्जन है, जो ठंडा करने के लिए एसी और बाकी चीज़ों से उत्सर्जन होता है, उसको हम लोग अड़सठ परसेंट तक कम करेंगे। ठीक है, जलवायु वित्त व्यापार, अब ये कैसे कम किया जा सकता है ठंडा करने वाला? तो घर का डिजाइन इस प्रकार से बनाएंगे कि प्राकृतिक रूप से वो क्या रहे, ठंडा रहे, हमें ज़्यादा एसी कूलर की ज़रूरत ना पड़े, एसी की ज़रूरत, क्योंकि उससे नुकसान होता है। जलवायु वित्त व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का अनुमान है कि जलवायु वित्त के लिए एक नए सामूहिक मात्रात्मक लक्ष्य के तहत धनी देशों पर 2025 में विकासशील देशों का 500 बिलियन अमेरिकी डॉलर बकाया है और अमीर देशों को इसका चुकाना चाहिए। 2015 पेरिस समझौते के तहत विकासशील देशों द्वारा एनसीक्यूजी की पुष्टि भी की गई थी। इसका लक्ष्य 2025 से पूर्व एक नया सामूहिक मात्रात्मक लक्ष्य निर्धारित करना। यह लक्ष्य प्रतिवर्ष 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर के स्तर से शुरू होता है, जो विकासशील देशों को देना पड़ेगा। किसको? विकसित देश जो है विकासशील देशों को देंगे। इसमें समन के लिए 250 अमेरिकी बिलियन डॉलर शामिल है, अनुकूलन के लिए 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर, हानि व क्षतिपूर्ति के लिए 150 बिलियन डॉलर शामिल है। ये अलग अलग फंडिंग की गई है कि जो देश गरीब हैं या पर्यावरण से प्रताड़ित हैं, विकासशील हैं, उनको हम क्या करेंगे, थोड़े बहुत भरपाई कर देंगे। 2030 तक यह आंकड़ा बढ़कर एक पॉइंट पाँच पाँच ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर होने की उम्मीद है। ओके, प्रतिवर्ष 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर का वर्तमान जलवायु वित्त लक्ष्य पूरा नहीं हुआ है और विकासशील देश ऋण संकट का सामना कर रहे हैं। विशेषज्ञ संरचनात्मक मुद्दों के समाधान और सतत विकास को बढ़ावा देने के लिए वैश्विक वित्तीय ढांचे में सुधार का आह्वान भी करते हैं। तो पूरा कॉप मैंने आपको अच्छे समझाया है कि किन किन चीज़ों पर बात हुई है। जो महीन महीन शब्द मैंने समझाए हैं उनको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। अगले टॉपिक पर हम लोग चल लेते हैं। अगला टॉपिक है आपका आईएमएफ से संबंधित है कि आईएमएफ का क्लियर किया किसके लिए, तो श्रीलंका के लिए तीन सौ सैंतीस मिलियन डॉलर का जो बेल आउट पैकेज है वो क्या कर दिया है, तो जारी कर दिया है। आपको पता ही होगा कि आईएमएफ का मुख्य काम क्या है, तो अगर कोई देश वित्तीय संकट में फंस गया है तो बैलेंस ऑफ पेमेंट का अगर उसके पास दुविधा हो गया है तो, तो उसको अगर ऋण लेना होता है अपने बैलेंस ऑफ पेमेंट के लिए, राजकोषीय घाटे को कम करने के लिए, या राजकोष अगर उसका आयात ज़्यादा हो रहा है, निर्यात कम हो रहा है, या वित्तीय संकट में फंस गया है, तो उसको कम करने के लिए कहाँ से ऋण लिया जाता है, तो आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से ऋण लिया जाता है। तो श्रीलंका को ऋण मिल गया है। श्रीलंका आपको पता ही है कि कब से परेशान था, तो 2021 ईस्वी से ही परेशान चल रहा था। वहाँ पर 2022 में कितने बड़े वित्तीय संकट भी आया गया था, जिसके कारण से वहाँ पर लोग क्या हो गए थे, घुस गए थे, पूरा राजनीतिक पॉलिटिकल सिस्टम चरमरा के गिर गया था, है ना। उसके बाद भारत ने भी मदद की, और भारत और यूरोप, भारत ने अपने ही मदद नहीं की, भारत यूरोप को भी लेकर आया और अमेरिका को भी लेकर आया। क्यों? क्योंकि भाई इसको एम I am F से पैसा दिलवाओ, नहीं तो ये आदमी भाग के फिर कहाँ चला जाएगा, चीन के पास चला जाएगा। चीन इसको ऋण तो दे देगा, लेकिन अगली बार बोलेगा पूरा श्रीलंका ही मेरे नाम लिख दो, है ना। तो इससे बचने के लिए क्या हुआ, आईएमएफ के पास थोड़ी सी सोर्स पर भी लगाकर उससे ऋण दिलवाया गया किसको, श्रीलंका को, तीन सौ सैंतीस मिलियन डॉलर की, ठीक ना। तब आईएमएफ के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। और श्रीलंका को सबसे बड़े ऋण देने वाले उसमें कौन कौन शामिल हैं, तो एक है चाइना, थोड़ा सा और फैक्ट बता देते हैं, एक है इंडिया और एक है जापान, है ना। चाइना भी अभी ऋण देगा इसको, श्रीलंका को, आ, भारत भी देगा। और भारत ने आपको बताया था मैंने पेरिस क्लब ग्रुप, ये पुराना एक ग्रुप है जो विकसित देशों का एक ग्रुप था, जो उन्नीस सौ दो हज़ार ईस्वी से पहले जब चाइना का प्रभुत्व हासिल नहीं था पूरे दुनिया भर में, तो ऋण बांटने का काम करता था पेरिस क्लब। तो भारत पेरिस क्लब के साथ भी मिलकर जापान भी ऋण दे रहा है इसको, चाइना भी ऋण दे रहा है, आईएमएफ से भी बेल आउट वगैरह मिल रहा है इसको। तब उम्मीद की जा रही है कि श्रीलंका क्या होगा, जो ऋण संकट है उससे बाहर निकल आएगा। लेकिन आईएमएफ जब भी ऋण देती है तो कुछ टर्म एंड कंडीशन को भी लागू करती है, इसलिए थोड़ा सा आईएमएफ के बारे में भी जान लीजिए, क्योंकि पीटी में कई बार आईएमएफ से जुड़े हुए सवाल पूछ लिए जाते हैं। ओके, आईएमएफ का बेल आउट क्या है? तो बेल आउट संभावित दिवालियापन के खतरे का सामना कर रही कंपनी देशों को वित्तीय सहायता देने के लिए सामान्य शब्द है। यह ऋण, नकद, बॉन्ड या स्टॉक खरीद के रूप में भी हो सकता है। एक बेल आउट के लिए प्रतिपूर्ति की आवश्यकता नहीं हो सकती है, लेकिन अक्सर अधिक निरीक्षण और नियमों के साथ होती है। आईएमएफ बेल आउट देशों की अर्थव्यवस्था को जब व्यापक आर्थिक जोखिम होता है, अधिकांशतः मुद्रा संकट जैसे कि श्रीलंका का सामना करना पड़ रहा है, का सामना करना पड़ता है, तो आमतौर पर आईएमएफ से मदद मांगते हैं और आईएमएफ मदद देता है, उसी को बेल आउट कह दिया जाता है कितनी ही बार। देश अपने बाह्य ऋण व अन्य दायित्वों को पूरा करने में आवश्यक आयात करने व अपनी मुद्राओं के विनिमय मूल्य को बढ़ाने के लिए आईएमएफ से ऐसी सहायता मांगते हैं और आईएमएफ क्या करता है, सहायता दे देता है। लेकिन आईएमएफ इतनी आसानी से सहायता भी नहीं देता है, बहुत सारे टर्म एंड कंडीशंस भी होते हैं। हमने भी मांगे थे उन्नीस सौ इक्यानवे में, लेकिन उसके बाद हमने ऐसा रिफॉर्म किया कि आईएमएफ को अब हम दे देते हैं पैसा, कभी कभार ज़रूरत पड़ती है तो, है ना। तो देखिए क्या है, आईएमएफ का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो वैश्विक आर्थिक विकास व वित्तीय स्थिरता को बढ़ावा देता है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को प्रोत्साहित करता है तथा गरीबी को कम करता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंतालीस में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में की गई थी। इसके द्वारा और कौन कौन सी संस्था बनी थी, तो एक वर्ल्ड बैंक भी, वर्ल्ड बैंक भी बनी थी, एक वर्ल्ड बैंक भी बनी थी, आईएमएफ बना था, ये सब संगठन उसमें बने थे। मूल रूप से आईएमएफ को प्राथमिक लक्ष्य अपने स्वयं के निर्यात को बढ़ावा देने की कोशिश कर रहे देशों द्वारा प्रतिस्पर्धी मुद्रा मूल्यन को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक समन्वय करना था। ओके, यह उन देशों की सरकारों के लिए ऋणदाता हेतु अंतिम विकल्प है जिन्हें गंभीर मुद्रा संकट से निपटना कर, निपटना पड़ता है। ऐसे देश जो क्या होते हैं, तो जो ऋण नहीं ले पाते हैं कहीं से भी और उनका वित्तीय संकट इतना गहरा हो जाता है कि अब उनको पैसा चाहिए ही चाहिए, नहीं तो बिल्कुल कंगाल हो जाएंगे। इस प्रकार की स्थिति में वो किसके पास जाते हैं, तो आईएमएफ के पास में जाते हैं। भारत ने आईएमएफ से सात बार वित्तीय सहायता मांगी, किंतु उन्नीस सौ तिरानवे के बाद से सहायता नहीं मांगी है। उस दिन हमने शपथ ली थी कि आज अंतिम बार ले रहे तुमसे उधार, आज के बाद नहीं लेंगे। और अब हमने, अब हमारी इकॉनमी इतनी अच्छी है कि हम अब अभी तो आईएमएफ वगैरह की ज़रूरत कभी नहीं पड़ेगी हमें। हमारी इकॉनमी दुनिया की पांचवी बड़ी इकॉनमी है। आईएमएफ से लिए गए सभी ऋण का भुगतान मई 2000 तक कर दिया गया था और अब अभी आईएमएफ के कोई भी एक रुपया नहीं जानते हैं। पाकिस्तान अपने बगल में है, उसने बहुत बार ऋण लिया है। मैं आलोचना करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ, लेकिन जब आप आईएमएफ से ऋण लेते हो ना, तो उसके साथ साथ बहुत सारी शर्तें भी आती है, क्योंकि आईएमएफ अगर आपको ऋण दे रहा है तो आपकी इकोनॉमी को इस तरह से बनाएगा कि आपको ऋण वो वापस भी कर सकें। इसलिए बिजली का दाम आईएमएफ ने बढ़ाने के लिए बोला पाकिस्तान को, तो उसने बिजली का दाम हद से ज़्यादा बढ़ा दिया वहाँ पर। टैक्स बहुत सारे आरोपित करने के लिए बोला, बिजली की चोरी रोकने के लिए बोला, तो वहाँ पर इसके कारण से भी और समस्याएँ गहरी हो जाती है। इसलिए आपके लिए ज़रूरी होता है कि जब आपको एक बार कोई ऋण मिला आईएमएफ से या कोई भी संस्था से, तो आप अपने देश में संरचनात्मक सुधार करें, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म। सुनिएगा ध्यान से ज़रा, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म अपने यहाँ कब लागू किया गया? 1991 ईस्वी में लागू किया गया, जिसके बाद हमें सुधार देखने को मिला। अगर हम पैसा ले लेते और स्ट्रक्चरल रिफॉर्म नहीं करते तो हमें फिर से उसके पास पैसा लेने के लिए जाना पड़ता। हमने स्ट्रक्चरल रिफॉर्म के तौर पर क्या किया था कि हमारी इकॉनमी एक बंद इकॉनमी की तरह काम कर रही थी, जिसमें हमने हद से ज़्यादा लाइसेंसिंग, हम डरते थे कि कोई विदेशी कंपनी आ जाएगी, ब्रेड बनाने का काम भी सरकारी कंपनी करती थी और कार बनाने का काम भी सरकारी कंपनी करती, जबकि ये सब काम तो प्राइवेट कंपनीज़ का है, सरकार क्यों कर रही है ये सब चीज़ें, है ना। और सब कंपनियाँ नुकसान में होती थी। तो भारत सरकार ने पॉलिसी लाया एलपीजी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। लिबरलाइजेशन का मतलब है ज़्यादा लाइसेंसिंग और इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, आप भारत में आइए, एक छोटा सा स्ट्रक्चर होगा हमारा, उसको फॉलो करते हुए आइए, भारत में सामान बनाइए, बेचिए, हमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। प्राइवेटाइजेशन का मतलब होता है भारत सरकार के अपने एंटिटी बहुत सारे थे, ब्रेड बनाने से लेकर साइकिल बनाना सब भारत सरकार करती, घड़ी भी बनाती थी। तो ये सब काम क्या है, ये सब काम सरकारों को नहीं करना चाहिए बल्कि प्राइवेट सेक्टर को करना चाहिए, जिससे देश में उद्योग धंधों का विकास होगा। तो प्राइवेटाइजेशन शुरू हुआ। ग्लोबलाइजेशन का तात्पर्य होता है कि ग्लोबल की कंपनियां हमारे देश में आई, उदारीकृत जब अर्थव्यवस्था होती है तो ग्लोबल कल्चर और कंपनी दोनों देश में आई, है ना। उसके कारण से क्या हुआ, तो उसके कारण से जो हुआ वो मैंने परसों सवाल में पूछा था, बहुत सारे बच्चों ने अच्छा भी लिखा था। ओके, आईएमएफ बेलआउट कैसे प्रदान करता है? तो आईएमएफ खराब अर्थव्यवस्था को अक्सर विशेष आहरण अधिकार एसडीआर के रूप में धन उधार देता है। एसडीआर केवल पांच मुद्राओं के एक बास्केट के रूप में प्रतिनिधित्व करते हैं। ये कम से कम चार बार पीटी में पूछा गया होगा कि एसडीआर में कौन कौन सी मुद्राएं शामिल होती हैं। यूपीएससी पीटी, यूपीपीएससी पीटी, BPSC में भी अब पूछे जाने की संभावना है, सत्तर BPSC में पूछेगा देखना। अर्थात अमेरिकी डॉलर, यूरो, चीनी युआन, जापानी येन और ब्रिटिश पाउंड जो हैं ये एसडीआर में शामिल होते हैं, एसडीआर में शामिल होते हैं। यह उधार कई ऋण कार्यक्रम जैसे विस्तारित ऋण सुविधा, लचीली क्रेडिट लाइन, स्टैंड बाय समझौता आदि के द्वारा दिया जाता है देशों को उधार। बेलआउट प्राप्त करने वाले देश अपनी परिसंपत्ति के आधार पर विभिन्न प्रयोजन के लिए एसडीआर का उपयोग कर सकते हैं। स्थितियां क्या हैं? आईएमएफ से ऋण प्राप्त करने की शर्तों के रूप में देश को कुछ संरचनात्मक सुधार, इसी को मैं स्ट्रक्चरल रिफॉर्म कह रहा था। स्ट्रक्चरल रिफॉर्म, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म जो इतनी देर से मैं कह रहा था उसका तात्पर्य यही होता है कि आईएमएफ आपको ऐसे ही ऋण नहीं देगा। जब भी कोई ऋण देता है तो उसके बदले में आपसे कुछ रखता है, घर का कागजात, जमीन, ये सब कुछ। तो यहाँ पर आईएमएफ क्या बोलता है कि आप अपने यहाँ रिफॉर्म करो, नहीं तो फिर आप अगली बार आओगे हमसे मांगने, है ना।
को लागू करने से सहमत होना पड़ता है। ऋण शर्तों की आलोचना, जनता है तो बहुत सख्त, यही अभी पाकिस्तान का उदाहरण दिया मैंने आपको। आईएमएफ के कई सारे शर्तें जनता के ऊपर थोप दी जाती है क्योंकि उसको अपना पैसा चाहिए वापस। वो बोलती है ये करो, अब टैक्स बढ़ा दो, अब टैक्स बढ़ा दे, गरीब जनता वैसे ही गरीब है, उसको और चूस लो तुम खून। तो यही चीज़ पाकिस्तान में हो रहा है। तो क्या हो रहा है वहाँ पर, और भी चीज़ें महंगी हो रही हैं क्योंकि टैक्स उनको बढ़ाने के लिए बोल दिया था उसने। अक्सर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति से प्रभावित होने का आरोप लगाया जाता है। अब भारत को ऋण तब मिला था जब भारत ने इराक युद्ध के लिए जा रहे अमेरिकी विमानों को मुंबई में लैंड करने की अनुमति दी थी, तेल भरने की, तब जाके भारत को 1990 के बाद जो आईएमएफ का बेल आउट पैकेज मिला था वो तब मिल पाया था। तो ये पहली और आखिरी बार था जब भारत को किसी दूसरे देश की सेना को इजाज़त देना पड़ा कि आप हमारे देश में उतरिए, फ्यूल भरिए और फिर जाइए उड़कर इराक पर हमला करने के लिए, है ना। तो ये भी ध्यान में रखिएगा। खाड़ी युद्ध चल रहा था उसमें, खाड़ी युद्ध चल रहा था, तो हमें भी शर्तों के साथ क्या हुआ, तो पॉलिटिकल चीज़ें भी शामिल होती कई बार शर्तों में। अब आपको पता चल रहा होगा, मुक्त बाजार समर्थन अत्यधिक हस्तक्षेपवादी होने के लिए आईएमएफ की आलोचना भी करते हैं। समर्थन क्या है, सफल ऋण कई कारकों पर निर्भर करता है। यदि किसी देश की त्रुटिपूर्वक नीतियों जिसके कारण संकट उत्पन्न हुआ है में कोई बदलाव नहीं किया जाता तो आईएमएफ द्वारा उसे ऋण प्रदान करने का कोई अर्थ है ही नहीं। वही हाल है जो पाकिस्तान का उदाहरण मैं इसलिए बार बार दे रहा हूँ क्योंकि अपने बगल में ही अच्छा उदाहरण है। उसको बहुत बार आईएमएफ ने ऋण दिया है, हर पाँच साल छः साल पर देखेंगे आप, दस साल पर उसको आईएमएफ से बेल आउट पैकेज मिलता रहता है, लेकिन स्ट्रक्चरल रिफॉर्म वहाँ पर नहीं होते हैं तो उस ऋण का कोई मर्द मतलब नहीं रह जाता है। जैसे श्रीलंका का ले लें, श्रीलंका अगर अपने यहाँ स्ट्रक्चरल रिफॉर्म नहीं करेगा तो फिर से क्या होगा, वो ऋण जोखिम में फंस जाएगा। ओके, अगले टॉपिक पर हम लोग चलते हैं। अगला जो न्यूज़ है ये मैंने कई बार डिस्कस किया है, लेकिन डब्ल्यू एच ओ का रिपोर्ट आया है तो इसलिए इस पर फिर से बात कर लेते हैं हम लोग। और ये मैंने उस दिन भी बताया था, पिछली बार भी बताया था कि ये केवल केवल सरकार से जुड़ा हुआ मुद्दा नहीं है, बल्कि आम जनता से जुड़ा हुआ मुद्दा है, है ना। आपके घर से, हमारे घर से जुड़ा हुआ मुद्दा होता है। इससे पहली प्रायोरिटी किन की बनती है समझाने की, तो माँ बाप की बनती है, पेरेंट्स की बनती है, गार्जियन की बनती है, है ना। उसके बाद दूसरे किसी की बनती है। एक बीजेपी की नेता थी, कहाँ से, तो राजस्थान से, उन्होंने बहुत अच्छा बयान दिया था इस पर। आ, मैंने पिछली बार भी जिक्र किया था उसका कि एक बच्चे को बड़ा करने में 22 से 23 साल लग जाता है और कुछ सेकंड के एडवेंचर के लिए आप अपने प्राण गंवा बैठते हैं सड़क पर। तो उसी के संबंध में है ये रिपोर्ट कि रोड एक्सीडेंट में दुनिया भर में तो मौतों में गिरावट आई है। डब्ल्यू एच ओ का रिपोर्ट है कि दुनिया भर में रोड एक्सीडेंट से डेथ में कमी आई है, लेकिन भारत में भारत में कमी नहीं आ रही है। अब इसके पीछे बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। खराब सड़क की संरचना भी हो सकती है और ख़राब तरीके से ड्राइविंग करना भी एक हो सकता है रीज़न, है ना। जिसमें एक रिपोर्ट आया था कि भारत के बहुत सारे ट्रक जो चलाने वाले ड्राइवर होते हैं जिसके बाद कई सारे एनजीओ ने ट्रक ड्राइवरों को मुफ्त में चश्मा देना शुरू किया था कि भारत के बहुत सा अधिकांश ट्रक ड्राइवर जो रात को चलाते थे ट्रक, उनको दिखाई नहीं देता था साफ साफ सड़क पर, जबकि ट्रक चलाना बहुत मुश्किल काम होता है, क्योंकि ट्रक में बैठे ड्राइवर के लिए ब्लाइंड स्पॉट का एरिया बहुत बड़ा होता है। ब्लाइंड स्पॉट का मतलब क्या होता है, जैसे ड्राइवर यहाँ पर बैठा हुआ है तो उसको यहाँ पर क्या हो रहा है नहीं दिखेगा, यहाँ पर क्या हो रहा है वो जल्दी नहीं दिखता है, क्योंकि ऊंचाई ज़्यादा होती है, चौड़ाई ज़्यादा होती है गाड़ी की, इसलिए तो ब्लाइंड स्पॉट चूँकि ट्रक में ज़्यादा होते हैं ट्रक और बसों में, तो इसलिए उसके ड्राइवर को ट्रेनिंग अच्छी खासी दी जाती है और ट्रेन ड्राइवर ही चला सकते हैं। लेकिन उनको अगर आंख से सही से दिखेगा नहीं सामने सड़क पर तो क्या होगा, दुर्घटना ज़्यादा बढ़ जाती है। ओके, तो देखिए क्या है रिपोर्ट में, ये 2010 से 2021 तक का आपको आंकड़ा दिया गया। क्या लगातार बढ़ रहा है एक्सीडेंट? नहीं, आप देख सकते हैं कि बढ़ रहा है, कम हो रहा है, बढ़ रहा है। यहाँ पर देखेंगे शार्प गिरा है। ये कौन सा ईस्वी है? तो 2020 का वर्ष है जिसमें सब कुछ बंद था, जब लॉकडाउन लागू था तब सड़क दुर्घटना भी कम हो गई थी, है ना। लेकिन उसके बाद फिर देखिए शार्प इंक्रीज हुआ है, एक लाख तिरपन हज़ार नौ सौ बहत्तर। ये बहुत बड़ा आंकड़ा है गुरु, इतने तो किसी बीमारी से भी डेथ नहीं होती है। और सबसे बड़ी बात क्या होती है सड़क एक्सीडेंट की, इसमें अक्सर देश के मानव संसाधन का बहुत ज़्यादा हानि होता है। युवा पीढ़ी की मौत सबसे ज़्यादा होती है किसमें, तो एक्सीडेंट में। तो इसलिए जब भी अगर आप भी ड्राइव करते हैं तो थोड़ा सा सही से ड्राइव कीजिए। लीजेंड सही से चलते हैं और वो छपरी लोग उड़ाते हैं बाइकों को, देखा होगा आपने। चलिए आगे देखते हैं क्या है कि road traffic death fails और फॉल्स बाय फाइव परसेंट, पूरी दुनिया भर में पाँच परसेंट से ड्रॉप हुआ है, लेकिन भारत में क्या हुआ, पंद्रह परसेंट से बढ़ गया भारत में। ओके, कहाँ पर बोला गया है, the World Health Organization said in report in India however register a पंद्रह परसेंट इंक्रीज इन डेथ। भारत ने पंद्रह परसेंट इंक्रीज किया है। The total number of road traffic fatality in एक पॉइंट पाँच चार लाख दो हज़ार इक्कीस में और एक पॉइंट तीन चार लाख दो हज़ार दस में था, उससे काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। ओके, और वो देश जो जिन्होंने रोड रोड एक्सीडेंट को कम किया है उसे बेलारूस, ब्रुनोई, उसके बाद से देखिए आप दारुल सलाम, डेनमार्क, जापान, लिथुआनिया, नॉर्वे, ये सब देश शामिल हैं जिन्होंने 50 परसेंट से ज़्यादा को क्या किया है, रोड एक्सीडेंट को कम कर दिया अलग अलग तरीकों को अपनाकर। ओके, उसके बाद से क्या लिखा है, एज पर एज ऑफ दो हज़ार उन्नीस road crashes were the leading cause of death among children and young youth aged five to twenty nine year. पाँच से उनतीस साल में सबसे बड़ा रीजन है डेथ का क्या, तो रोड एक्सीडेंट आता है। ओके, लेकिन इस दौरान पिछले 2010 से अगर हम लोग बात करेंगे 2021 के दौरान, तो इन 12 सालों में करीब में 11-12 सालों में क्या हुआ है, तो रोड पर गाड़ियों की संख्या भी बढ़ी है, है ना, गाड़ियों की संख्या भी बढ़ी है, जिसके कारण से भी एक्सीडेंट वगैरह ज़्यादा दिख रहे हैं। लेकिन वहीं पर जापान जैसे सघन आबादी वाले देश में एक्सीडेंट की संख्या कम हुई है, लेकिन भारत में एक्सीडेंट की संख्या बढ़ी है। तो मैं ये आपको पहले ही पढ़ा चुका हूँ, तो इसके कारण और इसका क्या उपाय हो सकता है ये आप खुद से थोड़ा सा लिखने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि मैंने पहले ही पढ़ा। और सोचिए इन पॉइंट पर कि क्या कारण हो सकता है। एक हो सकता है कि भाई ड्राइविंग लाइसेंस सही से नहीं दिया जा रहा है, किसी को भी दे दिया जा रहा है डीएल।
दूसरा क्या हो सकता है, खराब सड़क संरचना हो सकता है, खराब सड़क संरचना हो सकता है। तीसरा क्या हो सकता है, सड़कों पर लगे होल्डिंग्स के कारण भी एक्सीडेंट होते हैं। चौथा क्या हो सकता है, माँ बाप द्वारा सही से गाइड नहीं किए जाना। पांचवा हो सकता है, स्कूल ने उसको सही से नहीं बताया कि ये बेटा एडवेंचर नहीं होता, ये खराब चीज़ होता है। तो एजुकेशन से लेकर पॉलिसी के स्तर तक सरकार द्वारा प्रयास और सोसाइटी द्वारा प्रयास, इन दोनों को आपको लिखना पड़ेगा इसके निपटान में और इसके कारणों में। ओके, चलिए आगे बढ़ते अगला देखते हैं क्या है न्यूज़। अगला न्यूज़ है आपका, अगला जो न्यूज़ है वो है आपका केंद्र और राज्य के वित्तीय संबंध से जुड़ा हुआ। ठीक है, अब इसको तो मैं डिटेल में अगले वीडियो में पढ़ाऊंगा, लेकिन थोड़ा सा आज आपको बस इंट्रोडक्शन दे दूंगा कि क्या टॉपिक है। वित्तीय संबंध चूँकि डिटेल है, उसमें जीएसटी वगैरह सब मुझे पढ़ाना पड़ेगा, इसलिए अगले वीडियो में आपको पढ़ाऊंगा, है ना, आर्टिकल वगैरह सब बताऊंगा संविधान के भी। लेकिन न्यूज़ क्या है कि केरल गवर्नमेंट ने आरोप लगाया है क्या, और केवल आरोप नहीं लगाया बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में केस भी दायर कर दिया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट हमें क्या कर रही है, तो हमें फाइनेंशियल क्राइसिस की तरफ में धकेल रही है, है ना। ये बहुत बड़ा आरोप होता है और इस पर केस भी दर्ज कर दिया कि इसके ऊपर, सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर। तो नेट बोरोइंग सीलिंग भी कर रखा है केंद्र सरकार ने कि आप ओपन मार्केट से कितना ले सकते हो पैसा और बाकी जगहों से कितना ऋण ले सकते हो, इसको लेकर भारत सरकार ने सीलिंग कर रखी है, मतलब लिमिटेशन लगा रखी है। और हमारे खर्चे चूँकि ज़्यादा हैं और डबल डबल हमारे पर खर्चे का भी लोड बढ़ता जा रहा है, केंद्र सरकारी पैसा कम देती है और बाहर से भी हम ऋण नहीं ले सकते हैं, तो इसके कारण से हमारे फाइनेंशियल क्राइसिस की जो घटनाएं हैं वो देखी जा रही है राज्यों में। इसमें केरल गवर्नमेंट ने आगे आकर क्या किया कि केस दायर कर दी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में। तो राज्यों के वित्तीय संबंध को अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे, लेकिन अभी तो मैं आपको एक और टॉपिक पढ़ाऊंगा जो आपके भारत के किससे व्यापार से जुड़ा हुआ है, और ये बदले की भावना के तहत यूरोप और यूरोपियन यूनियन और अमेरिका ने road tip US EU slap countervailing duties on four Indian goods. देखिए, the US and European Union have now imposed countervailing duty CVD on four Indian product. किसके कारण से? तो भारत सरकार ने 2021 में R O D T E P नाम से एक छूट प्रदान की थी अपने निर्यातकों को। अभी मैं समझाऊंगा सारा कुछ, आपको चिंता मत कीजिएगा। उसको काउंटर करने के लिए यूरोपियन यूनियन और अमेरिका ने सी वी डी नामक एक नया टैक्स चार भारतीय उत्पादों पर लगा दिया है। ठीक है, अब ये रोड टिप क्या है और C V D, C V D के बारे में तो बता ही दिया आपको मैंने। काउंटर वेलिंग टैक्स है, यूरोपियन यूनियन और अमेरिका के द्वारा भारत के चार उत्पादों पर लगाया गया है। अब ये भारत सरकार की रोड टेप योजना क्या है, इसको ज़रा समझ लीजिएगा। 2021-22 के लिए 8,555 उत्पाद हेतु निर्यात उत्पाद शुल्क निर्यात उत्पाद शुल्क व कर की छूटों की योजना के तहत कर रिफंड दरों की घोषणा की गई थी, जिसके तहत भारत के जो निर्यातक हैं उनको कुछ छूट प्रदान की गई थी कि वो अपना सामान दुनिया भर में जाके बेच सकें। अब जब यहाँ पर उनको थोड़ा सा छूट दिया जाएगा, समझिएगा पूरे चक्र को, ये भारत देश है, यहाँ से कोई वस्तु निर्यात के लिए निकला, उसको हमने छूट दे दी तो उसको थोड़ा सा लागत कम पड़ जाएगा। अब ये कम लागत के साथ यूरोपियन यूनियन और अमेरिका के बाज़ार में पहुँचेगा, वहाँ पर कम लागत के सामान पर थोड़ा बहुत टैक्स लगाकर वो सामान बेचेगा तो सस्ता सामान होगा वो। अब इस सस्ता सामान के कारण क्या होगा, इन सामानों की मांग बढ़ जाएगी, यानी कि भारत को तो बेनिफिट होगा, भारतीय निर्यात, भारतीय सामान बनाने वाले को तो बेनिफिट होगा, लेकिन यही सामान सेब यूरोपियन यूनियन में कोई कंपनी बना रही थी, जिसके कारण से क्या होगा, उसको, उसको ये सामान थोड़ा सा ज़्यादा दाम पर बेचना पड़ रहा है, तो उसके कारण से क्या होगा, उसको नुकसान होगा। इसलिए अब इन दोनों देशों ने क्या किया, हमारे ऊपर में सीबीडी लगा दिया कि अब हम आपको और दो चार टैक्स लगा देंगे, जिससे आपका भी सामान कितना रुपया हो जाएगा, जितना यूरोपियन यूनियन और अमेरिका में दूसरा सामान बिक रहा है उतने में ही आपका भी सामान बिकेगा। इससे क्या होगा, भारत के निर्यात को नुकसान होगा। पूरा सब कुछ समझ में आ गया होगा आपको, इससे आसान तो और नहीं हो समझ सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं योजना क्या है। रोटेप योजना निर्यात को कैसे अंतर्निहित केंद्रीय राज्य मतलब सेंट्रल स्टेट वो स्थानीय शुल्क या करों को वापस कर देगी, ठीक है, जिन पर अब तक तो या तो छूट नहीं दी जा रही थी या उन्हें वापस नहीं किया जा रहा था। अब तक उनको इस पर छूट नहीं मिलती थी या तो वापस नहीं किया था, अब हम उनको छूट और वापस दोनों कर देंगे, इससे उनका सामान सस्ता हो जाएगा, पूरी दुनिया भर में बेचेंगे वो। लेकिन दुनिया भी अपना काउंटर ढूंढती और उसने काउंटर ढूंढ के हम पर लगा दिया सीबीडी। ओके, यह योजना उन करों या शुल्कों पर लागू नहीं होती जिन पर पहले से ही छूट दी जा चुकी है या जिन्हें वापस किया जा चुका है। ओके, अगला बढ़ें। इसे जनवरी 2021 में merchandise export from India scheme MEIS के प्रतिस्थापन के रूप में शुरू किया गया था। MEIS पहले योजना चलती थी, इसके प्रतिस्थापन के रूप में शुरू किया गया, जो विश्व व्यापार संगठन के नियमों के अनुरूप नहीं थी। MEIS को विश्व व्यापार संगठन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के नियमों के अनुरूप नहीं माना गया था। WTO बार बार उस पर सवाल खड़ा करता था कि आप अपने व्यापारियों को बहुत छूट देते हैं, जिसके कारण उनका सामान सस्ता होता है। तो MEIS को वापस करना पड़ा और रोड टेप को लाना पड़ा था। रोड टेप बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना, इसको पीटी में पूछा जाएगा, मेंस में भी पूछा जा सकता है। ओके, MEIS योजना के तहत निर्यात के फ्रेट ऑन बोर्ड मूल्यों पर 2% से 7% का अधिक लाभ प्रदान किया जा रहा था। ओके, विश्व व्यापार संगठन के मानदंडों के अनुसार एक देश को MEIS जैसी निर्यात सब्सिडी नहीं दी जा सकती है, इसीलिए हमें हटाना पड़ा। यदि उस देश के प्रति व्यक्ति आय 1000 अमेरिकी डॉलर से अधिक है तो उस देश में MEIS जैसी योजना निर्यातकों के लिए नहीं लाई जा सकती है।
भारत की प्रति व्यक्ति आय 2017 में एक हज़ार अमेरिकी डॉलर से अधिक थी। भारत बाद विश्व व्यापार संगठन में यह मामला हार गया और उसे भारतीय निर्यात को सहायता के लिए डब्ल्यूटीओ के अनुरूप एक नई योजना बनानी पड़ी, जिसको रोड टेप योजना कहा गया। परिधान निर्यातकों के लिए राज्य व केंद्रीय लेवी तथा कर योजना की छूट अलग से अधिसूचित की गई। विभिन्न क्षेत्रों के लिए कर रिफंड दरें जीरो पॉइंट पाँच से चार पॉइंट पाँच तीन परसेंट तक है, पहले सात परसेंट तक थी, अब उसको कम करना पड़ा। यह छूट निर्यात के लिए फ्रंट ऑन बोर्ड मूल्य के प्रतिशत के रूप में दी जाएगी। ओके, निर्गमन यह छूट एक हस्तांतरित शुल्क credit electronics skip e skip के रूप में जारी की जाएगी, जिसे केंद्रीय और प्रत्यक्ष कर सीमा शुल्क बोर्ड द्वारा इलेक्ट्रॉनिक लेजर में रिकॉर्ड किया जाएगा। ये सब उस कर के बारे में है। कर तो समझ में आ गया ना आपको, अब कौन जारी कर रहा है कौन, इतने डिटेल में आपको नहीं समझना है इसको। और किसकी जगह पर लाया गया है, तो एम ई आई एस योजना पहले चलती थी, इसको ये लागू करने के लिए भारत के लोगों का एक हज़ार डॉलर अमेरिकी डॉलर से कम का प्रति व्यक्ति आय होना चाहिए, लेकिन चूँकि हमारी चूँकि हमारी इकॉनमी बड़ी हो रही है इसलिए हमें एक हज़ार डॉलर को हम पार कर गए, इसलिए एम ई आई एस योजना को हमें हटाना पड़ा, डब्ल्यू टी ओ हम केस हार गए, उसके जगह पर रोड टेप योजना को लाना पड़ा। अब रोड टेप योजना को लाने के कारण से अमेरिका और यूरोपियन यूनियन नाराज़ हो गए, उन्होंने हम पर लगा दिया टैक्स, तो ठीक है उसका भी कार्ड देखा जाएगा, फिर से केस होगा। भारत के प्रतिस्पर्धात्मक क्षमता को बढ़ाएगा एम ये रोड टेप योजना। पाँच से दस वर्षों में भारत द्वारा प्रतिस्पर्धात्मकता, व्यापार प्रवाह और निर्यात संख्या को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करने की आशा की जा रही है। अंतर्राष्ट्रीय मानकों के बराबरी भी करेगा ये, इसीलिए हम इस योजना को लेकर आए थे, लेकिन अब कुछ दुख दुविधाओं का सामना करना पड़ रहा हमें, लेकिन हम इससे भी निपट लेंगे, कोई ना कोई काट तो जरूर निकालेंगे। ओके, आज का वीडियो discussion यहीं समाप्त होता है, लेकिन रुक जाइए, एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट रुक जाइए, एक चीज़ और मैं करवा देता हूँ। मुख्यमंत्री ने बिहटा मुख्यमंत्री उद्यमी योजना की इकाई का किया उद्घाटन। बिहार स्पेशल छूट रहा था, थोड़ा सा बड़ा हो गया, कोई बात नहीं, लेकिन कर लीजिए इसको, कोई बात नहीं। बारह दिसंबर दो हज़ार तेईस को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना जिला के बिहटा के सिकंदरपुर औद्योगिक क्षेत्र में प्लग एंड प्ले उद्यमी योजना की इकाई का उद्घाटन कर दिया है। इस अवसर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अनुसूचित जाति जनजाति ओबीसी युवा उद्यमी योजना के तहत लाभार्थियों को द्वितीय किस्त का चेक भी जारी कर दिया गया है। इसके तहत मुख्यमंत्री ने Bhojpur enterprises, Aastha textile, Priyanka enterprise एवं अनंत तीन तीन लाख रुपए के सांकेतिक चेक भी प्रदान किए हैं। और ब्रिटानिया इंडस्ट्री लिमिटेड की प्रथम इकाई हाजीपुर में स्थापित की गई है, हाजीपुर में स्थापित की गई है। बारह दिसंबर दो हज़ार तेईस को दूसरी इकाई का उद्घाटन और उत्पादन कार्य भी शुरू हुआ है। मुख्यमंत्री ने किया केसरिया स्तूप के मार्गीय सुविधा केंद्र सह कैफेटेरिया का उद्घाटन। केसरिया स्तूप कहाँ पर है तो ये पता होगा आपको, चंपारण, पूर्वी चंपारण जिले के केसरिया स्तूप के लिए कुछ फैसिलिटी का उद्घाटन किया गया, उसको फीता काट कर मुख्यमंत्री महोदय ने उद्घाटन किया है। तो केसरिया स्तूप को जरूर ध्यान में रखिएगा। और मुख्य संरचना चारों ओर कुल आठ लघु प्राकृतिक बनाई जाएगी, जिसमें विश्व शांति स्तूप, महाबोधि मंदिर, नालंदा विश्वविद्यालय के भग्नावशेष, अशोक स्तंभ वैशाली, विक्रमशिला, गुरुपा बौद्ध स्थल, बराबर की गुफा व सुजाता स्तूप शामिल होगा। तो इसको जरूर ध्यान में रखिएगा, छोटा छोटा सा न्यूज़ है, लेकिन केसरिया स्तूप को ध्यान में रखिएगा। बाकी इस मॉडल को जरूर ध्यान में रखिएगा, मुख्यमंत्री उद्यमी योजना को। ओके, कैसा लगा है आज का वीडियो बताइएगा, थोड़ा सा अच्छा लगा हो तो, कुछ खामी रह गई है तो भी बता सकते हैं। थैंक यू सो मच आप सभी का वीडियो देखने के लिए।